Hello students, कैसे हैं बच्चे? आजना हम 10th class के math subject का worksheet जो है 73 number का वो हम discuss करेंगे इस वीडियो में ये जो worksheet है आपको students 30 December 2020 को मिलेगी और इस worksheet का topic है construction of tangents including more than one circle तो इसमें जब हमारे पास एक से ज़्यादा circle होते हैं तो उन पे हम tangent line जो है वो draw करना सीखेंगे इससे related हमारे पास यहाँ पर कुछ examples दिव है हम इनको one by one जो है वो यहाँ पर देख लेंगे ठीक है और इसके बद जो questions है basically हम उनको यहाँ पर try करते हैं इस video में so जो first question है इसमें हमारे पास concept है draw a circle of radius 4 cm take two points s and t on one of its extended diameter each at a distance of 9 cm from its center and draw tension to the circle from these points s and t so students हमें यहाँ पर क्या करना है 4 cm का circle draw करना है ठीक है तो सबसे पहले हम यही यहाँ पर करते हैं आप क्या करेंगे सबसे पहले आप mention करेंगे 4 cm that means जो भी आपके पास यहाँ पर compass होता है उसमें आपको एक arc जो है length उसकी measure कर लेनी है 4 cm के लिए तो इसमें आप अपने compass को इस तरीके से open करते हैं कि 4 cm की length का arc आपको मिल जाए फिर आप उस arc का radius approach करके क्या करते हैं यहाँ पर एक circle जो है वो draw कर लेते हैं जो भी आपके पास circle है उसके center को आप name देते हैं and then उसके बद आप क्या करते हैं diameter जो है वो draw कर लेते हैं तो जब आपके पास circle का diameter आपको मिल जाता है तो according to question हमें क्या करना है जो भी diameter है उससे हमें 9 cm की distance पर points लेने हैं तो पहले हम left side में point ले लेते हैं 9 cm हम यहाँ पर measure करते हैं exact उसके लिए हम क्या करते हैं center पर 9 को रख देते हैं scale के और उसके बद 0 से हम इस 9 को meet करा देते हैं straight line की help लेके तो यह हमें यहाँ पर एक point मिल जाता है similar हम इसी प्रोसेजर को repeat करते हैं और जो right side है वहाँ पर भी 9 cm की distance पर एक point ले लेते हैं और उस point को हम क्या करते हैं straight line की help लेकर जो है वो meet करा देते हैं तो इस तरीके से हमें यह जो भी हमारे पास center point होता है उससे left और right दोनों ही direction में हमें points मिल जाते हैं हम इनकी leveling कर देते हैं as and t as per the question अब यहाँ पर हम यह भी यहाँ पर इनकी जो dimension है वो भी यहाँ पर लिख देते हैं like 9 cm जो है हमारे पास center से जो इसकी distance है अब हमें इन points से क्या करना है tangent line draw करनी है इस circle पर तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि जो भी हमारे पास left side वाला line segment है os हम इसका क्या करते हैं perpendicular bisector draw करते हैं तो perpendicular bisector draw करने के लिए जो भी हम यहाँ पर arc scribe करते हैं इनके intersection point को हम क्या करते हैं scale की help लेकर एक straight line से meet करा देते हैं और इसको यहाँ पर labeling कर देते हैं a b that means a b हमारे पास क्या हो जाता है perpendicular bisector हमें मिल जाता है तो यह जो perpendicular bisector है इस line segment os को जिस point पर cut करता है उस point पर हम अपने compass का pointer रखते हैं और फिर उस radius का मतलब जो भी इस point से लेकर s point तक हमारे पास distance है इतनी radius का हम यहाँ पर एक circle draw कर लेते हैं यह हमारे previous circle को two points पर intersect करता है हम इनको name देते हैं m and n now अब हम क्या करेंगे s point से इन points को meet करा देंगे ठीक है तो पहले तो हम s से n को meet करा देते हैं तो हमें tangent मिलेगी क्या s n clear तो जैसे हमें s n मिला similar इसी procedure को repeat करते हुए हम s को m से meet करा देते हैं तो हमें s m जो है वो tangent line जो है वो यहाँ पर मिल जाती है clear तो इस तरीके से हमने जो left side पर हमने point लिया था s इस से हमने यापर दो tangent line draw कर ली है एक तो s m और एक s n basic concept यह होता है कि जो भी हमारे पास circle है उसको touch करने चाहिए यह line अगर यह आप चाहें तो इसको आगे तक further जो है extend कर सकते हैं otherwise इतना भी रख सकते हैं concept यह है कि बस यह क्या करने चाहिए आपकी circle को touch करनी चाहिए अब जैसे आपने यहाँ पर left side में यह जो प्रोसेजर किया same इसी प्रोसेजर को repeat करते हैं हम right direction में तो जो भी हमारे पास line segment है OT इसका हम perpendicular bisector draw करते हैं और perpendicular bisector जब हमारे पास मिलता है clear मतलब उसके लिए जो भी हम यहाँ पे आप इसको क्या name देंगे कुछ भी दे सकते हैं suppose हमने V दिया अब हम OV इतनी radius का यहाँ पे एक circle जो है वो draw कर लेते हैं यह हमारे previous circle को two points पर intersect करता है ठीक है आपको OV जो radius है उसी का ही circle draw करना है clear तो आपका OV और VT आपका एकदम same measurement का आपको मिलेगा तो यह जो previous circle को जिन two points पर intersect करता है उनको हम name दे देते हैं K and L और अब हम T point से क्या करते हैं K point को meet करा देते हैं तो हमें T के straight line जो मिल जाती है यह हमारे पास tangent line हो जाती है similarly अब हम T से L को भी meet करा देते हैं तो हमें T से L मतलब यह एक हमें ओर tangent line जो है यहाँ पर मिल जाती है clear? so students अब हमारे पास जो भी दोनों points थे S and T हमने यहाँ से tangent line ड्रो कर ली है S से जो tangents हैं these are S M and S N okay and जो हमने T से tangent ड्रो किये हैं that is T K and T L तो question 1 यहाँ complete होता है अब हम बात करते हैं question number second के according to question number second we have to construct a tangent to a circle of radius 4 cm from a point on the concentric circle of radius 6 cm and measure its length हमें बचों यहाँ पर 4 cm का circle ड्रो करना है same center लेते हुए 6 cm का भी circle ड्रो करना है और उस 6 cm के circle से हमें क्या करना है tangent ड्रो करना है तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे 4 cm जो है उस length को यहाँ पर measure कर लेंगे okay तो 4 cm की length को जब हम measure कर लेते हैं यहाँ पर तो हम उस length के साथ मतलब क्या करेंगे pointer को रखेंगे और एक arc scribe करेंगे ठीक है तो यह जो arc है हम इसको जब completely 360 degree के rotation के साथ scribe करते हैं तो हम एक circle मिल जाता है अब next हमें क्या करना है हमें एक और circle draw करना है और जिसके radius जी है 6 cm तो हम 6 cm length का arc लेंगे और same center पे ही हम क्या करेंगे pointer को रखेंगे और जो circle है न वो draw कर लेंगे clear तो 4 cm और 6 cm दो अलग-अलग radius है हमारे पस but center हमारे पस same है तो इस तरह के circle को हम concentric circle भी कहते हैं अब हम circle जो है जिसका जो outer जो है circle उसको हम meet करा देते हैं center point से ठीक है और center point से meet कराने के बाद जो भी हमारे पस यहाँ पर radius मिलता है यानि कि line segment इसकी हम labeling कर देते हैं और इसको name देते हैं OP next अब हम क्या करेंगे हमें circle इस circle पर जो भी smaller है उस पे न हमें tangent draw करने हैं तो हम OP करना perpendicular bisector जो है वो draw करेंगे clear तो perpendicular bisector draw करने के लिए हम upward और downward दोनों direction में हम arc scribe करते हैं और उन arcs के intersection point को हम scale की help लेकर एक straight line जो है वो draw कर लेते हैं तो इस तरीके से हमें जो perpendicular bisector वो मिल जाता है और यह हमें OP line segment को M point पर intersect करता है next अब हम क्या करेंगे pointer को M point पर रखेंगे और O M length जितनी radius का जो हमारा circle जो है वो यहाँ पर draw कर लेंगे अब जो हम इस तरीके से draw करते हैं तो यह हमारे smaller circle को two points पर intersect करता है यह वाला circle ठीक है आप देख पा रहें easily यह जो two points है हम इनकी labeling कर देते हैं और इनको भी यहाँ पर कुछ भी name दे सकते हैं ठीक है अब हम यहाँ पर इनको निम दे देते हैं q and r next अब हम क्या करेंगे p point से q point को meet करा देते हैं तो जब हम p से q को meet कराएंगे तो हमें tangent मिल जाती है p q और similarly हम p point को r point से भी meet करा देते हैं तो जब हम p को r से meet कराएंगे तो हमें यहाँ पर tangent मिल जाती है PR तो PQ और PR यह हमें दो tangent मिलती है P point से मिलती है ठीक है next अगर हमें यहाँ पर इनकी length को measure करना है तो हम measure करके भी check कर लेते हैं ज़रा देखिए यह हम जब measurement करते हैं तो हम देख पा रहे हैं यह 4.4 और 4.5 के middle पर कुछ value हमें मिल रही है okay we can calculate this value and suppose this is 4.47 okay मतलब यह middle में और ऐसे गर हम PR को measure कर रहे हैं तो यह भी हमें इतना मिल रही है that means PQ and PR have the same value and that is equal to 4.47 cm clear तो यह हमारे पास यहाँ पर जो smaller circle है 4 cm radius का इस पर हमने 6 cm के radius वाले larger circle के किसी एक point P से tangent line draw कर ली है so students यहाँ पर हमारी worksheet complete होती है आप मझे comment करके जरूर बताइएगा कि आपको यह कैसी लगी है और चैनल को subscribe भी कीजेगा thank you for watching